आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, we have this question. A concave lens is a converging lens. तो हमसे पूछ रहा है कि जो concave lens होता है वो converging lens होता है क्या? तो ये स्टेटमेंट फॉल्स है। ये स्टेटमेंट फॉल्स है। क्यों? क्योंकि जो concave lens होता है वो डाइवर्जिंग लेंस होता है। Concave lens is a diverging lens. कैसे? तो सपोज ये हमारा concave lens है, ये इसका optical centre F one, F two, two F one and two F two. तो अगर कोई रे ऑफ लाइट इसके एक्सिस के पैरेलल आ रहा है, एक्सिस के पैरेलल आ रहा है, तो वो इस लेंस से जब पास करेगा ना तो वो डाइवर्ज कर जाएगा और ऐसा अपीयर होगा कि वो एफ वन से आ रहा है, मतलब उसे अगर पीछे मीट करेंगे तो वो एफ वन पे जाकर मीट करेगा। तो इस वजह से हम कहते हैं कि हमारा जो concave lens है वो डाइवर्जिंग लेंस है और इस वजह से इसे काफ़ी सारे चीज़ों में यूज किया जाता है। जैसे टॉर्च के फ्रंट में जो लेंस हमारा रहता है वो डाइवर्जिंग रहता है ताकि जो टॉर्च का लाइट है वो काफ़ी बड़े एरिया में फैल सके। Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।